तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने samsung के मोबाइल में, samsung के कोई सी भी गैलेक्सी सीरीज़ है उसके अंदर screenshot कैसे ले पाएंगे। आज मैं आपको छह तरीके या छह मेथड बताने वाला हूं जिसके द्वारा आप samsung के कोई से भी गैलेक्सी मोबाइल में screenshot ले पाएंगे बहुत ही ईजी तरीके से। दोस्तों इसमें से एक या दो मैं बोल सकता हूं बहुत कम लोगों को ही पता होंगे, ये डेफिनेटली पता ही नहीं होंगे। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं आपको छह मेथड बताने वाला हूँ screenshot के। तो सबसे पहला मेथड दोस्तों ये है जो मैं आपको ले जाता हूँ यहाँ कोई सी भी चैट पे। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, वॉल्यूम डाउन की और पावर की को क्लिक करके रखेंगे, ये तो सबको पता होगा। आप यहाँ से screenshot ले सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ screenshot ले लिया गया है। जो दूसरा मेथड बताने वाला हूँ दोस्तों वो है सेंसर के थ्रू, प्लाम सेंसर के थ्रू। उसके लिए आपको कैसे भी यहाँ पर कोई सी भी स्क्रीन पर बाहर आ जाएंगे और यहाँ स्वैप करेंगे तो यहाँ पर आपका ये क्लिक कर लेगा फ़ोटो। तो ये बहुत कम तरीके से मेरे से तो काम करता है। ये देख रहे हैं आप, फ़ोटो क्लिक हो गई है। हल्का सा आप यहाँ स्वैप करेंगे तो यहाँ फ़ोटो क्लिक हो गई है। आपको दिख रहा होगा screenshot यहाँ पर क्लिक हो चुका है। जैसे ही आप यहाँ से यूँ स्वैप करेंगे तो ये यहाँ पर screenshot ले लेगा। ये आप देख रहे होंगे, ये screenshot ले लेगा। बहुत कम ही लेता है मुझसे तो। ये देखिए आप screenshot ले लिया गया है। तो इसको प्लाम सेंसर कहते हैं, प्लाम सेंसर के थ्रू screenshot लेते हैं। तो ये वाला मेथड को कैसे ऑन करना है, तो उसके लिए आपको जाना होगा यहाँ सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको जाना है एडवांस फीचर में। यहाँ एडवांस फीचर में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है screenshot, सॉरी यहाँ जाना है आपको मोशन एंड गैजेट्स में। मोशन एंड गैजेट्स में जाएंगे तो आपको यह वाला ऑप्शन मिल रहा है प्लाम स्वैप टू कैप्चर। जैसा कि मैंने बताया, आप लेफ्ट या राइट स्वैप करेंगे तो वो screenshot ले लेगा। जैसे लाइक इस तरह जो अभी लिया गया, तो इसलिए होता है ये वाला प्लाम सेंसर वाला। जो तीसरा मेथड बताने वाला हूँ दोस्तों वो भी samsung के मोबाइल में आपको प्री इंस्टॉल मिल जाएगा। उसके लिए आपको एक असिस्टेंट मेन्यू मिलता है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर। आप यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखेंगे यहाँ screenshot का ऑप्शन मिल रहा है। आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है तो यहाँ पर आप screenshot ले पाएंगे। तो इस मेन्यू को ऑन करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर जाना है आपको, नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ जाना है आपको एसेसिबिलिटी में। एसेसिबिलिटी में जाने के बाद आपको जाना है इंटरेक्शन एंड डिसेक्स्ट्री में। यहाँ जाएंगे और यहाँ पर आप देखेंगे आपको ऑप्शन मिल रहा है ऊपर की तरफ असिस्टेंट मेन्यू का, आपको दिख रहा होगा सेकंड नंबर पे असिस्टेंट मेन्यू का। आपको इसको ऑन करके रखना है तो यहाँ पर आ जाएगा, ऑफ कर देंगे तो ये हट जाएगा। तो ये भी बहुत ही काम का फीचर है। तो उसके बाद मैं दोस्तों चौथा बताने वाला हूँ, वो भी बहुत ही कमाल का है, वो भी आपको ईजिली मिल जाएगा। लाइक देखिएगा, हे गूगल, तो आपको ऐसा बोलना होगा हे गूगल, तो वहाँ पर आप देखेंगे take a screenshot.
ये देखिएगा,
Sure, taking a screenshot.
ये देखिए screenshot ले लिया गया, गूगल ने screenshot ले लिया। सिंपली आपको मैं अपनी वॉइस यहाँ पर इनेबल करना है और वहाँ से screenshot ले लेगा। कोई से भी आप पेज पे होगा, आप कहीं पर भी हो, like आपने ये मैंने व्हाट्सअप पे आ गया हूँ, अपनी चैट खोल ली और यहाँ पर मुझे इस पेज का screenshot लेना है, तो सिंपली जाना है, hey Google take a screenshot. ये आप देखिएगा सिम Simply screenshot वहाँ पर कैप्चर हो जाएगा।
Got it, taking a screenshot.
आपको कोई बटन क्लिक करने की ज़रूरत नहीं, कुछ करने की ज़रूरत नहीं, ऑटोमेटिक यहाँ पर स्क्रीन कैप्चर हो जाएगा, जो कि बहुत ही झांसू फीचर लगता है। इसको इनेबल करने के लिए आपको करना क्या होगा, अपने यहाँ गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद आपको यहाँ जाना है मोर वाले आइकन पे, यहाँ पर आएंगे मोर पे, यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग पे, और सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ गूगल असिस्टेंट पे, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर यहाँ पर आप गूगल असिस्टेंट पे भी आ सकते हैं और नीचे वॉइस पे भी जा सकते हैं। आपको गूगल असिस्टेंट पे या वॉइस पे जाना है और वहाँ पर आपको अपनी वॉइस को इनेबल कर लेना है। गूगल असिस्टेंट पे गए, यहाँ जाने के बाद आपको वॉइस में जाना है, तो अपनी वॉइस को यहाँ पर इनेबल करके रखना है, जो कि मेरा यहाँ इनेबल है, आपका डिसेबल होगा तो आप इनेबल कर लेंगे। उसके बाद आप वहाँ पर उसको यूज़ कर पाएंगे वाले फीचर का, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर है। उसके बाद दोस्तों मैं बताने वाला हूँ आपको पांचवा मेथड, जो कि बहुत ही ईजी मेथड है, बहुत ही ईजीली आप वहाँ screenshot ले पाएंगे। तो आप ये देखिएगा, मैंने सिंपली यहाँ ऊपर की तरफ एरो पे ये एरो ऊपर करा और ये screenshot क्लिक हो गया, आपको दिख रहा होगा। सिंपली मैं अगर मैं यहाँ व्हाट्सएप पे भी चले जाऊँ, यहाँ पर आ गया हूँ, मुझे screenshot लेना है तो मैंने यहाँ पर सिंपली एरो ऊपर की तरफ करा और screenshot ले लिया गया, आपको दिख रहा होगा। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, एक ऐप डाउनलोड करनी होगी जो कि samsung की तरफ से ही है, वन हैंड ऑपरेशन ऐप। यहाँ पर आपको जाना होगा सबसे ऊपर, like मैंने लेफ्ट में यहाँ पर सेट करके रखा हुआ है screenshot वाला ऑप्शन, यहाँ राइट वाले पे आएंगे, यहाँ पर मैंने सेट करके रखा हुआ है screenshot वाला ऑप्शन, आपको दिख रहा होगा। आपको यहाँ जाना है, जो सी भी जगह आपको सेट करना है उस पर जाना है, टगल पे, वहाँ पर वो सेलेक्ट कर लेना है screenshot पे। तो आप यहाँ पर देखेंगे, अब मैं ऊपर की तरफ करूँगा तो सिंपली screenshot क्लिक हो रहा है। तो यहाँ पर आप चाहे कोई से भी ऑप्शन पे जाएँ तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। like अब मैं लेफ्ट हैंड पे मैंने ये जो सिंपल में ये राइट हैंड स्वैप करूँगा तो बैक लिखा हुआ है। अब मैं यहाँ पर screenshot लेना चाहूँ तो इसको ऊपर की तरफ करूँगा और यहाँ पर मैं screenshot पे क्लिक कर दूंगा और आप देखेंगे अब मैं ब्लैक से भी इधर लेफ्ट साइड से भी इधर स्वैप करूंगा तो भी screenshot आ रहा है, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर है दोस्तों। बहुत इजीली यहाँ पर screenshot आप ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों मैं जो लास्ट मेथड बताने वाला हूँ वो भी बहुत ही क्लासिक है। तो आप ये देखेंगे, ये मैंने नीचे की तरफ ऊपर की तरफ करूँगा, ये एक क्विक मेन्यू आ रहा होगा, आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर भी screenshot का ऑप्शन दिया गया है, आप ये देखेंगे ये क्विक मेन्यू आ रहा है और यहाँ पर screenshot का ऑप्शन दिया गया है, तो यहाँ से भी screenshot ले सकता हूँ, जो भी बहुत शानदार फीचर है। तो इसके लिए भी आपको दोस्तों वन हैंड ऑपरेशन वाली ऐप में ही आना पड़ेगा। इस ऐप में आएंगे, यहाँ पर आप देखेंगे लेफ्ट हैंड पे मैंने ये लगा के रखा है क्विक टूल्स, जो कि क्विक टूल्स के अंदर आपको दिख रहा होगा ये क्विक टूल्स, ये क्विक टूल्स आप कहीं भी ऐड कर सकते हैं, तो वहाँ से भी आप इसका यूज़ कर पाएंगे।
क्विक टूल्स से आप इजीली Screenshot ले पाएंगे। और वन हैंड ऑपरेशन के लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, चाहे तो आप देखेंगे और उसका पूरे फ्यूचर आप देख पाएंगे। ये ऐप samsung की तरफ से और कहीं से नहीं है, तो इसका भी जो मेथड है आप Screenshot लेने का बहुत ही शानदार तरीके से यूज़ कर पाएंगे और बहुत ईजिली Screenshot ले पाएंगे। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप हमें डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, तो आप मुझसे Comment करके पूछ सकते हो, मैं डेफिनेटली जवाब दूंगा दोस्तों। और हो सके तो मेरी वीडियो को Share करना भी ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, तो नीचे आपको Subscribe का बटन दिख रहा होगा, तो प्लीज़ Subscribe करना ना भूलें ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।